परमेश्वर पिता का हम धन्यवाद करते हैं। आज प्रभु ने हमें नया दिन दिया और यह अवसर दिया कि हम उसके वचनों को पढ़ें और उस पर मनन करें। आज हम पढ़ेंगे तीमुथियुस के नाम पौलुस प्रेरित की पहली पत्री, उसका पहला अध्याय और उसकी बारहवीं आयत से लेकर बीस आयत तक हम पढ़ेंगे। मैं अपने प्रभु मसीह यीशु का, जिसने मुझे सामर्थ्य दी है, धन्यवाद करता हूँ कि उसने मुझे विश्वास योग्य समझकर अपनी सेवा के लिए ठहराया। मैं तो पहले निंदा करने वाला और सताने वाला और अंधेर करने वाला था, तो भी मुझ पर दया हुई, क्योंकि मैंने अविश्वास की दशा में बिन समझे बुझे ये काम किए थे। और हमारे प्रभु का अनुग्रह उस विश्वास और प्रेम के साथ जो मसीह यीशु में है, बहुतायत से हुआ। यह बात सच और हर प्रकार से मानने के योग्य है कि मसीह यीशु पापियों का उद्धार करने के लिए जगत में आया, जिसमें सबसे बड़ा मैं हूँ। पर मुझ पर इसलिए दया हुई कि मुझ सबसे बड़े पापी में यीशु मसीह अपनी पूरी सहनशीलता दिखाए कि जो लोग उस पर अनंत जीवन के लिए विश्वास करेंगे, उनके लिए मैं एक आदर्श बनूं। अब सनातन राजा अर्थात अविनाशी अनदेखे एकमात्र परमेश्वर का आदर और महिमा युगानुयुग होती रहे। आमीन। हे पुत्र तीमुथियुस, उन भविष्यवाणियों के अनुसार जो पहले तेरे विषय में की गई थी, मैं यह आज्ञा सौंपता हूँ कि तू उनके अनुसार अच्छी लड़ाई को लड़ते रह और विश्वास और उस अच्छे विवेक को थामे रह, जिसे दूर करने के कारण कितनों का विश्वास रूपी जहाज डूब गया। उन्हीं में से हुमी, हुमिनुस, हुमिनियुस और सिकंदर हैं, जिन्हें मैंने शैतान को सौंप दिया है कि वे परमेश्वर की निंदा करना ना सीखे। मसीह में मेरे प्रियो, इन वचनों के द्वारा प्रभु आप सभी को आशीष दे। यहाँ पर हम प्रेरित पौलुस, जो कि तीमुथियुस को अपनी पत्री के द्वारा यह बताना चाहता है कि किस रीति से परमेश्वर का अनुग्रह उस पर हुआ और किस रीति से परमेश्वर ने उनको जीवन को बदला। और यह बात उसे समझाना चाहता है कि उसके पुराने जीवन को भी वहाँ यहाँ पर वो विवरण दे रहा है कि मेरा पुराना जीवन कैसा था और क्यों मुझे मसीह के नाम में परमेश्वर के द्वारा मुझे, मुझ पर उसका अनुग्रह हुआ और क्यों मैं इस बात को मैं तुम्हें, तुझे बताता बताता रहा हूँ कि मैं एक आदर्श बनूं उन लोगों के लिए जो लोग यीशु मसीह पर विश्वास करेंगे अनंत जीवन के लिए। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि पहले प्रेरित पौलुस अपने जीवन के बारे में परमेश्वर का धन्यवाद करता है कि मैं अपने प्रभु मसीह यीशु का जिसने मुझे सामर्थ्य दी है धन्यवाद करता हूँ कि उसने मुझे विश्वास योग्य समझकर अपनी सेवा के लिए ठहराया। यह एक बहुत बड़ा काम था इस दुनिया के अंदर। परमेश्वर का बहुत बड़ा काम पौलुस के जीवन में हुआ था और इसलिए पौलुस परमेश्वर का धन्यवाद करना नहीं भूलता और वह कहता है कि परमेश्वर ने मुझे विश्वास योग्य समझकर उसने अपनी सेवा के लिए मुझे ठहराया, क्योंकि उसका जीवन ऐसा था। यहाँ पर वो वर्णन करता है कि मैं पहले निंदा करने वाला और सताने वाला और अंधेर करने वाला था, तो भी मुझ पर दया हुई, क्योंकि मैंने अविश्वास की दशा में बिन समझे बुझे ये काम किए थे। यहाँ पर प्रेरित पौलुस अपने जीवन की सच्चाई के सच्चाई के बारे में बता देता है कि मेरा जो पुराना जीवन था, जो पौलुस खुद एक यहूदी धार्मिकता के अनुसार, चाहे पौलुस का जीवन को हम देखें तो वो एक धर्म के अनुसार काम करने वाला एक अच्छा व्यक्ति था, फिर भी उसका जीवन पौलुस बताता है कि आ, मेरा जो पुराना जीवन था निंदा करने वाला, सताने वाला और अंधेर करने वाला था, तो भी मुझ पर दया हुई। मतलब कि पौलुस एक यहूदी धर्म का अनुयायी या अगुवा भी था और वह एक ऐसी धार्मिकता पर विश्वास करता था जिस धार्मिकता के कारण कोई भी मनुष्य अपने जीवन में अभिमान कर सकता था, जो मूसा के द्वारा परमेश्वर ने दी हुई धार्मिकता थी। लेकिन वो धार्मिकता को पालन करते हुए भी पौलुस का जीवन इतना भयंकर था कि वो उसके आ, उस मूसा की धार्मिकता के अंदर ऐसी तरह से वो पागल बन गया था कि वो लोगों को निंदा करने वाला और सताने वाला और अंधेर करने वाला था, फिर भी अपने आप को वह धर्मी गिनता था। मतलब कि उसके अंदर एक ऐसा जोश था जो लोगों को जिसके द्वारा नुकसान होता था। और ये हम पढ़ते हैं कि प्रेरितों के काम के अंदर आठवें आठवें अध्याय और नौवें अध्याय में कि किस प्रकार पौलुस का जीवन था, था जो मसीहों को सताता था, कलीसिया के लोगों को, विश्वासियों को वो पकड़कर जेल में डलवाता था और काफ़ी सताव उनके द्वारा नए नियम की कलीसिया के अंदर हम देख सकते हैं। लेकिन यहाँ पर वो अपनी गवाही देकर कहता है कि हमारे प्रभु का अनुग्रह उस विश्वास और प्रेम के साथ जो मसीह यीशु में है बहुतायत से हुआ। परमेश्वर का अनुग्रह के बारे में बताता है कि परमेश्वर उस अनुग्रह, उस विश्वास और प्रेम के साथ मसीह यीशु में बहुतायत से मुझ पर हुआ और यह बात सच और हर प्रकार से मानने के योग्य है कि मसीह यीशु पापियों का उद्धार करने के लिए इस जगत में आया। हालेलुया। हर इंसान को यह बात पर विश्वास करना चाहिए कि यीशु मसीह का इस संसार में, इस जगत में आने का मकसद यही था कि वो पापियों का उद्धार करें। और उसमें पौलुस बताता है कि मैं सबसे बड़ा पापी मैं था। वो अपने बारे में बता रहा है कि इस संसार में जितने भी पापी हैं उनमें सबसे बड़ा पापी मैं हूँ, इस बात का वो अंगीकार करता है। और आगे वो बताता है कि मुझ पर इसलिए दया हुई कि मुझ सबसे बड़े पापों, पापी में यीशु मसीह अपनी पूरी सहनशीलता दिखाए कि जो लोग उस पर अनंत जीवन के लिए विश्वास करेंगे उनके लिए मैं एक आदर्श बनूं। यहाँ पर हम देखते हैं कि परमेश्वर की जो अनुग्रह मुझ पर प्रकट हुआ और मुझ बड़े पापी पर आ, क्यों दया की गई और मसीह यीशु में जो सहनशीलता प्रभु ने मुझ पर क्यों दिखाई कि जो लोग यीशु मसीह पर अनंत जीवन के लिए विश्वास करेंगे उन लोगों के लिए मैं एक आदर्श बनूं, मैं एक ऐसा नमूना बनूं कि जिनके द्वारा लोगों के अंदर एक ऐसा जीवन उत्पन्न हो, एक ऐसा जीवन का निर्माण हो सके जिनके द्वारा परमेश्वर ने मुझे चुना और मुझे बदला और मुझ पर अपनी सहनशीलता दिखाई। मैं इतना बड़ा गुनहगार, इतना बड़ा पापी, मैं इतना अंधेर करने वाला, सताने वाला, मैं मसीह लोगों को मैं मारने वाला ऐसा व्यक्ति, फिर भी मुझ पर जो दया प्रकट हुई, मुझ पर अपनी सहनशीलता दिखाई, उस सहनशीलता के लिए पौलुस बताता है कि जो लोग यीशु मसीह पर विश्वास करेंगे उनके लिए मैं आदर्श बनूं। मसीह में मेरे प्रियो, आज हमारे लिए भी यह अनुग्रह प्रकट हुआ है कि हमने यीशु मसीह पर विश्वास किया, क्योंकि परमेश्वर ने हमसे प्रेम किया, अपने प्रिय पुत्र को हमारे लिए दिया, ताकि उस, उसका वचन के अंदर लिखा है कि जो कोई उस पर विश्वास करे उसका नाश न हो, लेकिन वो अनंत जीवन पाए। तो परमेश्वर का अनुग्रह हम पर भी प्रकट हुआ। हमने भी उसके महान प्रेम को चखा है कि किस रीति से हमारा पुराना जो जीवन था, जो दुष्टता हमारे अंदर पाई जाती थी, जो हमारे बाप दादाओं से चली आती थी, जिनका मूल इंसान का पाप था, जिनका मूल मनुष्य का परमेश्वर रहित जीवन था, जिनके द्वारा हम कभी भी हम परमेश्वर के पास नहीं आ सकते थे और उस जीवन को हम नहीं पा सकते थे, उसी दशा में हम जीते थे। लेकिन वह अनुग्रह हम पर भी हुआ कि हम भी यह विश्वास करें कि परमेश्वर परमेश्वर ने हमारे पर भी ऐसी अनुग्रह दिया, ऐसा सहनशीलता दिखाई कि हम भी दूसरों के लिए आदर्श बने। और इसीलिए परमेश्वर ने हमें चुन लिए हैं, हमें ठहराए हैं कि हम औरों के लिए भी हम जीवन के कारण बने। और पौलुस का यह यह गवाही हमारे लिए भी एक आदर्श है। और हम भी उसी वचन को लेकर कलीसिया में प्रभु के लोगों के बीच में एक ऐसा आदर्श बनना है ताकि जो लोग यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं वो हमारे द्वारा और भी विश्वास में दृढ़ और मजबूत होते जाए। कोई भी हम पर उंगली उठा ना पाए। इसलिए तीमुथियुस को पौलुस यह आज्ञा देता है, यह सलाह देता है कि भविष्यवाणियों के अनुसार जो पहले तेरे विषय में की गई थी, मैं आज्ञा सौंपता हूँ कि तू उनके अनुसार अच्छी लड़ाई को लड़ते रहे। हालेलुया। मसीह में मेरे प्रियो, अच्छी लड़ाई मतलब यह एक कोई शारीरिक लड़ाई नहीं है, लेकिन ये एक आत्मिक लड़ाई है जो हर एक मसीह के लिए है। हर मसीह को उस लड़ाई को लड़ना है, क्योंकि जितने भी मसीह लोग हैं, जितने भी प्रभु यीशु पर विश्वास करते हैं, जब से हमने यीशु मसीह पर विश्वास किया है तब से हमारा शत्रु शैतान हमारे विरोध में कार्य करने लगता है। जब तक हमने यीशु पर विश्वास नहीं किया था तब तक शत्रु शैतान हम पर इतना चित्त या हमार हम पर ध्यान नहीं लगाता था, लेकिन जब से हमने मसीह पर विश्वास किया तब से शत्रु हमारे बारे में वो ज़्यादा से ज़्यादा जागरूक बन गया है और अपनी युक्तियों के द्वारा, अपनी योजनाओं के द्वारा हर विश्वासी के विरोध में वो युक्ति करता रहता है कि मसीह लोगों को वो विश्वास में से गिरा दे, मसीह लोगों को प्रभु पर विश्वास करने से वो पीछे हट करा दे। इसलिए वो युक्ति करता रहता है। जिस प्रकार वचन के अंदर लिखा है कि शत्रु शैतान गरजने वाले सिंह के नाए वो ढूंढता फिरता है कि किसे फाड़ खाए, किसे मार खाए। लेकिन हम पीछे हटने वाले नहीं, क्योंकि परमेश्वर का अनुग्रह हम पर है। हम उसके अनुग्रह के अधीन हैं। परमेश्वर का जीवन हमारे अंदर है। हमारे अंदर परमेश्वर ने जो आत्मा दिया है, जो संसार में है, उससे वो बड़ा है, हमारे अंदर जो रहता है, क्योंकि हम परमेश्वर के मंदिर बन गए हैं और प्रभु की आत्मा हमारे अंदर वास करती है। और इसलिए हम एक आदर्श बन सकते हैं। जिस तरह पौलुस तीमुथियुस को अच्छी लड़ाई लड़ने के लिए आज्ञा सौंपता है और कहता है कि तो उनके अनुसार अच्छी लड़ाई को लड़ और विश्वास और उस अच्छे विवेक को थामे रहे, जिसे दूर करने के कारण कितनों का विश्वास रूपी जहाज डूब गया है। उन्हीं में से हुमिनियुस और सिकंदर है जिन्हें मैंने शैतान को सौंप दिया है कि वे परमेश्वर की निंदा करना ना सीखे। यहाँ पर प्रेरित पौलुस बहुत ही गहराई से, बहुत ही बोझ के साथ तीमुथियुस को यह आदेश दे रहा है, आज्ञा दे रहा है कि तू जिस प्रकार तेरे बारे में जो भविष्यवाणी की गई थी उनके अनुसार तू अच्छी लड़ाई को लड़ और विश्वास और उस अच्छे विवेक को थामे रहे। आज हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण बात है कि अच्छे विश्वास और अच्छे विवेक में हम बढ़ते जाएं। हम हमारा जीवन बाहरी तौर से अच्छा तो दिखना ही चाहिए, लेकिन जो हमारा आंतरिक मनुष्यत्व है, हमारे अंदर जो प्रभु, जो हमारे अंदर जो आत्मा है, उनको हमें बढ़ाना है ताकि हमारी आत्मा परमेश्वर की आत्मा से व्यवहार करती रहे, उससे उनके साथ संगति रख रखती रहे। परमेश्वर के द्वारा जो जीवन हमारे लिए मसीह यीशु में परमेश्वर ने हमारे लिए रखा है, उन बातों को हम प्राप्त करते जाएं और उसके हम भागी बन जाएं, उनके पवित्रता के भागी हो जाएं। जैसा यीशु मसीह का स्वभाव था, उसी स्वभाव में हम बदलते चले जाएं और हम विश्वास में और भी ज़्यादा से ज़्यादा मजबूताई से हम बढ़ सकें। तो प्रेरित पौलुस तीमुथियुस को अपने जीवन के बारे में वो बताता है कि तेरे बारे में जो जो बातें कही गई थी भविष्यवाणियों के द्वारा तेरे लिए जो भविष्यवाणी की गई थी उनके अनुसार तू क्या कर, अच्छी लड़ाई को लड़। मसीह में मेरे प्रियो, हमारी जो लड़ाई है वो एक आत्मिक लड़ाई है। हमारी लड़ाई लहू और मांस से नहीं है, लेकिन हमारी लड़ाई एक आत्मिक लड़ाई है। जिस तरह दूसरा कुरिन्थी उसका दसवें अध्याय के अंदर हम पढ़ते हैं कि हमारी जो लड़ाई है वह लहू और मांस से नहीं है, लेकिन हमारी लड़ाई जो है वो आत्माओं से है, दुष्ट आत्मा की सेनाओं से है। और इसीलिए हमें एक अच्छी कुश्ती, अच्छी लड़ाई लड़ना है ताकि हम क्या करें, हम विजयी होकर हम प्रभु में और भी बढ़ते चले जाएं। और जो हमारा जो हथियार है वो शारीरिक नहीं है। जिस तरह दूसरा कुरिन्थी दसवें अध्याय में हम पढ़ते हैं चौथी आयत में, क्योंकि हमारी लड़ाई के हथियार शारीरिक नहीं पर गढ़ों को ढा देने के लिए परमेश्वर के द्वारा सामर्थ्य है। इसलिए हम कल्पनाओं को और हर एक ऊंची बात को जो परमेश्वर की पहचान के विरोध में उठती है खंडन करते हैं और हर एक भावनाओं को कैद करके मसीह का आज्ञाकारी बना देते हैं। मसीह में मेरे प्रियो, हमारी जो लड़ाई है जो शारीरिक नहीं परंतु शैतान के गढ़ों को ढा देने के लिए वो परमेश्वर के द्वारा सामर्थ्य है। पौलुस पहले से बता चुका है कि मैं उस परमेश्वर का धन्यवाद करता हूँ कि उसकी सामर्थ मुझ पर प्रकट हुई और उसके अनुग्रह से उसने मुझे विश्वास योग्य समझकर अपनी सेवा में उसने मुझे ठहराया। तो इसलिए हमारा जो मल्ल युद्ध है, हमारी जो लड़ाई है, वो पहले अपने आप से है। और इसीलिए पौलुस बताता है कि हमारी जो लड़ाई अपने आप से है, मतलब हमारे अंदर जो उठने वाली जो कल्पनाएं हैं, हमारे विचारों की जो कल्पनाएं हैं और ऊंची बात और परमेश्वर की पहचान के विरुद्ध में जो भी बातें हमारे अंदर उठती हैं, उन बातों को हमें खंडन करना है, उस भावनाओं को कैद करना है जो मसीह का, जो हमें मसीह के लिए आज्ञाकारी बना दे। बहुत सी बातें मनुष्य के हृदय के अंदर उठती हैं। हर बातें जो हमारे अंदर जो उत्पन्न होती होती हैं वो आ, सही नहीं होती, उसका खंडन करना आवश्यक है। उनको आ, अलग करके उनको आ, मिटाना, उनको दूर करना हमारे लिए ज़रूरी बात है। और वह हम परमेश्वर के वचन के अनुसार ऐसा कर भी सकते हैं, क्योंकि प्रभु का वचन जो हमारे लिए एक हथियार है, दो धारी तलवार है, उनके द्वारा हम ऐसी बातों को जो हमारे अंदर जो बुरी कल्पनाएं उठती हैं और ऊंची बात जो होती है, अभिमान आता है और काफ़ी संसार की बातें हमारे अंदर जो आ जाती है उनको खंडन करना है, उसे काटना है, उसे निकालना है, ताकि हम मसीह के हम आज्ञाकारी बन सकें। तो तीमुथियुस को यही सलाह पौलुस ने दी और पौलुस बताता है कि मैं एक अच्छी लड़ाई लड़ चुका हूँ, मैंने अपनी विश्वास की रखवाली की है। पौलुस इस प्रकार दूसरे तीमुथियुस के चार और सातवीं आयत में इस प्रकार वो बताता है कि मैं अच्छी कुश्ती लड़ चुका हूँ, मैंने अपनी दौड़ पूरी कर ली है, मैंने विश्वास की रखवाली की है। पौलुस एक आदर्श हमारे सामने वो रख के गया है। हर विश्वासी के लिए, हर नए नियम के विश्वासी के लिए हमें उसे आदर्श मानना है। और इसलिए पौलुस तीमुथियुस को बताता है, जो कि तीमुथियुस उनके साथ साथी सेवक के रूप में काफ़ी जगह पर जाकर प्रभु की सेवा में वो भागी हुआ। और जिस प्रकार पौलुस ने दुखों को उठाया, जिस प्रकार पौलुस ने विरोध को सहन किया, उन बातों को उसने देखा था। इसीलिए प्रेरित पौलुस उन बातों को भी उसके सामने वो वर्णन करता है कि किस रीति से तूने मेरे अंदर जो बातें थी, जो मैंने जिन बातों को सामना किया उनको तूने देखा है, और इसलिए मैं तुझे बताता हूँ कि तू अच्छी लड़ाई को लड़। हम यहाँ पर देखते हैं कि प्रेरित पौलुस किन बातों को तीमुथियुस को बताता है। पहला तीमुथियुस उसका चार अध्याय और उसकी बारहवीं आयत में भी हम पढ़ते हैं कि कोई तेरी जवानी को तुच्छ न समझने पाए, पर वचन और चाल चलन और प्रेम और विश्वास और पवित्रता में विश्वासियों के लिए आदर्श बन जा। विश्वासियों के लिए आदर्श बनने के लिए प्रेरित पौलुस यहाँ पर कुछ चाबियाँ तीमुथियुस को बता रहा है कि तेरी जवानी को कोई तुच्छ ना जाने, तुच्छ न समझने पाए। इसलिए प्रभु के वचन पर चाल चलन, तेरे चरित्र पर और प्रेम और विश्वास और पवित्रता में विश्वासियों के लिए आदर्श बन जा। और यही बातें जो हैं हमारे आंतरिक मनुष्यत्व को दृढ़ बनाती हैं। अच्छे विवेक को बना रखने के लिए यही बातें जो हैं हमारे लिए महत्वपूर्ण हैं। और पौलुस आगे उसको बताता है कि किस रीति से तू एक अच्छा एक आदर्श बन सकता है। अपने उपदेश की भी चौकसी कर, उन बातों पर स्थिर रह, और इसलिए कि अपने सुनने वालों के लिए तू एक उद्धार का कारण बन जा।
पौलुस जो आज्ञा तीमुथियुस को देता है उसका मकसद यही था कि एक अच्छे विश्वास और विवेक में थामे रहना और कभी भी उससे पीछे नहीं हटना, क्योंकि पौलुस जानता था कि उस समय उस कलीसिया के अंदर काफ़ी ऐसी गलत शिक्षाएँ थी। लोग जो यहूदी और बिन यहूदी लोग इन बात पर विश्वास करते थे और सिखाते थे मूसा की व्यवस्था के बारे में और क्रिया क्रिया करने के बारे में, कुछ रीति रिवाजों के बारे में, और वो लोग इस भौतिक संसार को बुरा मानते थे और इसलिए बुरे संसार से किस रीति से अलग रहकर हम अपने उद्धार को पा सकते हैं और किन बातों का पालन करने के द्वारा उद्धार को पा सकते हैं। मतलब कि वचन के विपरीत बातें, संसार की बातें सिखाकर लोग लोगों को गुमराह कर रहे थे। उसी समय में पौलुस से तीमुथियुस को ये बातें बताता रहता है कि तू अच्छी लड़ाई को लड़ और विश्वास और उच्च अच्छे विवेक को थामे रहे, जिसके कारण विश्वास जित, जित कितनों का विश्वास रूपी जहाज डूब गया। मसीह में मेरे प्रियो, अगर हमें विश्वास में अगर खड़े रहना है तो हमारे अच्छे विवेक को और विश्वास में हमें बना रहना है, ताकि हम परमेश्वर की उस सिद्ध इच्छा में हम बढ़ सकें और प्रभु से प्रेम करने वाले लोग बन जाएं। तो इन वचनों के द्वारा मैं आशा करता हूँ कि प्रभु की आत्मा आपसे बातें करें और एक अच्छी लड़ाई लड़ने के लिए और अच्छे विवेक को थामे रहने के लिए प्रभु हमें अनुग्रह दें। आमीन और आमीन।